प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अठारवी लोकसवा के प्रथम सत्री की शुरुवात से पहले संसद भवन परिसर में मीडिया को संबोधित किया। साथ्यों, संसदिया लोकतंत्र में आज का दिवस गवरव में है यह बैभव का दिन है। हमारी अपनी नई संसद में यह सपत समारो हो रहा है। अब तक यह प्रक्रिया पूराने सदन में हुआ करती थी। आज के इस महत्वपुन दिवस पर मैं सभी नवनिर्वाचित संसदों का रुदय से स्वागत करता हूं। सबका अभिनंदन करता हूं और सबको अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूं। संसद का ये गठन भारत के सामान्य मानुवी के संकल्पों की पूर्ति का है। नए उमंग नए उत्सा के साथ नई गती नई उचाई प्राप्त करने के लिए ये अत्यंत महत्वपुन आउसर है। स्रेष्ट भारत निर्मान का विक्सिद भारत 2047 तक का लक्ष ये सारे सपने ले करके ये सारे संकल्प ले करके आज अठारवी लोकसभा का प्रारंब हो रहा है। विश्वकां सबसे बड़ा चुना बहुती शांदार तरीके से बहुती गवरोमे तरीके से संपन होना ये हर भारती के लिए गर्व की बात है। एक सो चालीस करोर देश वाद्शों के लिए गर्व की बात है। करीब 65 करोर से जादा मत दाता होने मतदान में हिस्सा लिया। ये चुनाव इसलिए भी बहुत महतोपूर बन गया है कि आजहादी के बाद दूसरी बार किसी सरकार को लगातार तीसरी बार सेवा करने के लिए देश की जनता ने अवसर दिया है। और ये अवसर साथ साल के बाद आया है। ये अपने आप में बहुत बड़ी जवरोपूर्ण घटना है। साथियों जब देश की जनता ने तीसरे कारकाल के लिए भी एक सरकार को पसंद किया है। मतलब उसकी नियत पर महर लगाई है। उसकी नीतियों पर महर लगाई है। जनता जनारदन के प्रती उसके समर्पन भाव को महर लगाई है। और मैं इसके लिए देश वासियों का रजे से आभार व्यक्त करता हूँ। गत दस वर्ष में जिस परंपरा को हमने प्रसाविश करने का निरंतर प्रयास किया है। क्योंकि हम मानते हैं कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है। लेकिन देश चलाने के लिए सहमती बहुत जरूरी होती है। और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमती के साथ, हर किसी को साथ लेकर के मा भारती की सेवा करे 140 करोर देश वाजों की आशा आकांग्षाओं को परिपूर्ण करे हम सब को साथ लेकर के चलना चाहते हैं सब को साथ लेकर के सम्विधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए मेनें को गती देना चाहते हैं अठारवी लोगसभा में हमारे लिए खुशी के बात है कि युवास सामसदों की संग्षा अच्छी है और हम जब अठारा की बात करते हैं तो भारत की परंपराओं को जो जानते हैं भारत की सांसुर्तिक विरासत से जो परिचित हैं उनको पता है कि हमारे यहां अठारा अंक का बहुत सात्विक मुल्य है गीता के भी अठारा अध्याय है कर्म, कर्तव्या और करुणा का संदेश हमें वहां से मिलता है हमारे यहां पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी अठारा है अठारा का मुलांक नव है और नव पुर्णता की गारंटी देता है नव पुर्णता का प्रतीक अंक है अठारा वर्ष की आयू में हमारे यहां मतादिकार मिलता है अठारवी लोकसभा भारत के अमरितकाल की इस लोकसभा का गठान वो भी एक सुप संकेत है साथियों आज हम 24 जून को मिल रहे हैं कल 25 जून है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पित है जो लोग भारत की लोकतांत्रिक परमपराओं पे निष्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवस है कल 25 जून को भारत के लोकतंत्र पर जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के समिधान को पूरी तरा नकार दिया गया था समिधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गये थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोक तंत्रों को पूरी तरा दबोच दिया गया था एमर्जंसी के ये पचाथ साल इस संकल्प के हैं कि हम गवरों के साथ हमारे समिधान की रक्षा करते हुए भारत के लोकतंत्र लोकतंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देश्वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो पचाथ साल पहले की गई थी और लोकतंत्र पर काला धब्बा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन का लोकतंत्र का हम संकल्प करेंगे भारत के समिधान की निर्विष दिशागे अनुसार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जनता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है ये बहुती महान विजय है बहुती बब्ब्ब विजय है और तब हमारा दाईत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाच्चों के विश्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है दो बार सरकार चलाने का अनुभव हमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाद्षों का अज विश्वाद दिलाता हूँ कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा मेहनत करेंगे हम परणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देखर के आगे चल दा है माने सभी सांसदों से देश को बहुत सी अपेक्षाए है मैं सभी सांसदों से आगरा करूँगा कि जन हीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जन हीत में कदम उठाएं देश की जनता विपक्ष से अच्छे कदमों की अपेक्षा रखती है अब तक जो निराशा मिली हैं शायद इस अठारवी लोग सभा में विपक्ष देश के सामान नागरीकों की विपक्ष के नाते उनकी भुमिका की अपेक्षा करता है लोग तंत्र की गरिमा को बनाय रखने की अपेक्षा करता है मैं आशा करता हूँ कि विपक्ष उसमें खरा उतरेगा साथियों सवधन में सामान ने मानवी की अपेक्षा रहती है डिबेट की डिजिलेंस की लोगों को अपेक्षा नहीं है कि नखरे होते रहे हैं ड्रामा होते रहे लोग सब्स्टन्स चाहते हैं स्लोगन नहीं चाहते हैं डेश को एक अच्छे विपक्ष की आवशक्ता है जिम्मेबार विपक्ष की आवशक्ता है और मुझे पक्का विश्वाद है कि इस अठारवी लोग सभा में हमारे जो सामसद जीत करके आए हैं वो सामान ने मानवी की इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे साथियों विश्षिद भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सबका दाईत्व है हम मिल करके उस दाईत्व को निभाएंगे जनता का विश्वास हम और मजबूत करेंगे पचीश करो नागरिकों का गरीबी से भार निकलना एक नया विश्वास पादा करता है कि हम भारत को गरीबी से मुक्त करने में बहुत जल्द सभलता प्राप्त कर सकते हैं और ये मानव जात की बहुत बड़ी सेवा होगी हमारे देश के लोग एक सो चलीस करो नागरिक परिश्व करने में कोई कमी नहीं रखते हैं हम उनको जादा से जादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा ये सदन वो एक संकल्प का सदन बने हैं हमारी अठारवे लोग सभा संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्न साकार हो साथियो मैं फिर एक बार विशेश करके नए सांसदों को बहुत-बहुत बधाई देता हूं सभी सांसदों का अभिनंदन करता हूं और अनेक अनेक अपेच्छाओं के साथ आईए हम सब मिल करके देश की जंता ने जो नया दाईत्व दिया है उसको बखुभी निभाएं समर्पन भाव से निभाएं बहुत-बहुत धन्यवाद सात्यों झारी कर दियात्यों झाल झाल